नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज हम कक्षा आठ, विषय सामाजिक विज्ञान के कौन से विषय का पाठ एक पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है संसाधन। आप बता सकते हैं? आप लोगों को मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है ना?
जी मैम।
हाँ, संसाधन कौन से विषय का है सामाजिक विज्ञान से? नागरिक नागरिक शास्त्र का है कि भूगोल का है?
भूगोल का।
भूगोल का।
भूगोल का है ना? शाबाश, ठीक है। चलिए तो हम सामाजिक विज्ञान भूगोल के पाठ एक संसाधन के बारे में आज पढ़ेंगे।
Yes ma'am.
संसाधन क्या होता है बच्चों, आपको पता है? किसे बोलते हैं संसाधन? अपने शब्दों में आप उत्तर दे सकते हैं, या आपको क्या समझ आता है संसाधन से?
प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सकता है वह संसाधन है।
हम्म, ये तो बेटा बुक में लिखा हुआ है, आपकी पुस्तक में लिखा हुआ है, है ना? आप क्या समझते हैं संसाधन से खुद? समय पड़ने पर मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है? समय पड़ने पर क्या होता है, हमको किसी भी वस्तु का उपयोग करना होता है। तो जब समय पड़ने पर हम किसी वस्तु का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं, तो वो क्या कहलाती है? संसाधन। जैसे कि अभी आप सब पढ़ाई कर रहे हैं, है ना? अब पढ़ाई करने के लिए आपको किस किस वस्तु की जरूरत होती है, बताइए?
Pen copy book
हम्म हम्म
scale
हाँ, और अभी आप ऑनलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं तो उसके लिए आपको किसकी जरूरत पड़ती है?
पेन कॉपी की मैम।
वो तो है ही, उसके अलावा अभी आप मोबाइल में पढ़ाई कर रहे हैं ना, तो मोबाइल मोबाइल की भी ज़रूरत पड़ रही है आपको ऑनलाइन क्लास के लिए, है ना?
जी मैम।
तो ये सब क्या है?
जी मैम।
संसाधन है। तो चलिए आइए अब हम जानते हैं संसाधन के बारे में विस्तार से, ठीक है? बच्चों, प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग हम क्या करते हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करते हैं, वो क्या कहलाती है? संसाधन। जैसे अभी हमारी ज़रूरत है, मेरी ज़रूरत है आपको पढ़ाना और आपकी ज़रूरत है पढ़ना, है ना? तो इसके लिए हम जिस भी सामान का, वस्तु का उपयोग करते हैं, वह सब संसाधन है। ठीक, इसके लिए हम उदाहरण भी देखते हैं, जैसे कि जब हमको प्यास लगती है, हम पानी पीते हैं। अपने घरों में हम क्या करते हैं, लाइट जलाने के लिए, पंखा चलाने के लिए बिजली का उपयोग करते हैं। स्कूल से आप जब घर जाते हैं तो कोई बच्चे पैदल जाते होंगे, किसी का घर बहुत दूर होता होगा तो साइकिल से जाते होंगे, कोई रिक्शा या ऑटो या और भी बहुत सारी जो चीज़ें हैं उनका उपयोग करते होंगे आप आने जाने के लिए, है ना? पढ़ाई के लिए अपनी पाठ्य पुस्तक का उपयोग कर रहे हैं। ये सभी संसाधन के अंतर्गत आते हैं। लेकिन बच्चों, आप मेरे को एक बात बताइए कि अभी जो मैंने आपको उदाहरण दिया जल का, विद्युत, है ना, रिक्शा या फिर साइकिल, सब्जियां हो गई या पाठ्य पुस्तक हो गई, ठीक, इन सभी में समान चीजें क्या है? क्या है इन सभी में कुछ एक जैसा है जिसको हम बोलते हैं? क्या है एक जैसा?
संसार
क्या है एक समान इन सब में? समानता क्या है? एक चीज, एक चीज की समानता है, वो चीज क्या है?
हमारी ज़रूरत।
हाँ, बहुत अच्छे, हमारी जरूरत, है ना? तो इन सब की जरूरत पड़ने पे हम क्या करते हैं, अपने द्वारा इसका उपयोग करते हैं, इसलिए वे क्या हो जाती हैं, उपयोगी हो जाती हैं। अगर हम उपयोग नहीं करते तो क्या वो उपयोगी होती क्या? नहीं होती, ठीक। तो ये सभी वस्तुएं क्या होती हैं, संसाधन होती हैं। एक वस्तु अथवा पदार्थ की उपयोगिता, जिसको हम प्रयोज्यता भी कहते हैं, ठीक है, उसे एक संसाधन बनाती है। मतलब कभी भी कोई वस्तु संसाधन कब बनती है? जब हम उसका क्या करें, उपयोग करें या वो वस्तु हमारे लिए उपयोगी हो। ठीक है बच्चों, तो आपको समझ में आया होगा कि कोई भी वस्तु संसाधन कब बनती है। अब हम आगे चलते हैं और जानते हैं कि कोई वस्तु संसाधन कैसे बनती है। ठीक, वस्तुएं संसाधन उस समय बनती है जब उनका कोई मूल्य होता है। यहाँ पे बच्चों मूल्य से तात्पर्य पैसे से नहीं है। ठीक, आगे हम जानेंगे इसके बारे में और। ठीक, इसका प्रयोग अथवा उपयोगिता इसे मूल्य प्रदान करते हैं। कोई भी वस्तु का जब हम प्रयोग करते हैं या वह हमारे उप, हमारे लिए क्या होती है, उपयोगी होती है, तब वो क्या हो जाती है, मूल्यवान हो जाती है। ठीक, अब यहाँ पे मूल्य का अर्थ है महत्व से। जैसे कि कुछ संसाधनों का क्या होता है, आर्थिक मूल्य होता है और कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता। आर्थिक मूल्य का मतलब पैसों से या रुपए से हम बोल सकते हैं। जैसे कि हमको पढ़ने के लिए अपनी पुस्तक खरीदना है तो उसके लिए हमको पैसे की ज़रूरत होगी उस पुस्तक को खरीदने के लिए, ठीक, तो ये आर्थिक मूल्य हो जाएगा। लेकिन हम कभी घूमने जाते हैं, कहीं गार्डन जाते हैं ये या कोई बहुत अच्छा सुंदर सा दृश्य देखते हैं जो हमारे मन को भा जाता है, बहुत ही अच्छा लगता है, है ना, और हम फोटो भी खिंचाते हैं वहाँ, आजकल खिंचाते हैं कि नहीं, तो क्या हम उसके लिए पैसा देते हैं वहाँ? अगर हमको कोई भी दृश्य रहता है बहुत सुंदर दिखाई देता है, हमारे मन को जो भा जाता है, नहीं ना, लेकिन फिर भी वो हमको अच्छा लगता है, तो इसलिए वह भी हमारे लिए क्या हो जाता है, मूल्यवान हो जाता है। ये दोनों संसाधन महत्वपूर्ण हैं। कौन से दोनों संसाधन? कौन से दोनों संसाधन बताइए? चाहे वो आर्थिक मूल्य वाले संसाधन हो, चाहे वो आर्थिक मूल्य वाले संसाधन ना हो, ठीक। और मनु, मनुष्य की आवश्यकताओं को ये दोनों संसाधन पूरा करते हैं, क्योंकि हमको कभी-कभी पैसों की ज़रूरत पड़ती भी है और कभी कुछ चीज़ों को उपयोग करने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ती, वह हम खुद से भी कर लेते हैं। बच्चों, अब देखिए, कुछ संसाधन समय के साथ आर्थिक रूप से मूल्यवान हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, हमने एक सुंदर सा दृश्य देखा, कहीं हम घूमने गए, वो अभी उसमें हमको पैसा नहीं लग रहा है, लेकिन आपने जंगल सफारी का तो नाम सुना ही होगा, है ना, जानते भी होंगे बहुत से बच्चे, ठीक। तो अगर हम ऐसी जगह कहीं घूमने जाएं तो क्या होता है, वहाँ के लिए हमको पैसे देने पड़ते हैं, टिकट कटानी पड़ती है, तो वो क्या हो जाती है, आर्थिक रूप से मूल्यवान भी हो जाती है।
इसके अतिरिक्त जैसे घर में आपके परिवार में सदस्य हैं, आपके माता पिता है या दादी दादाजी हैं, कुछ अगर हमको परेशानी होती है तो क्या करते हैं, घरेलू नुस्खे हमको बताते हैं, जिनको हम घर में क्या करते हैं, आजमाते हैं अपनी तबीयत को ठीक करने के लिए। लेकिन उसका कोई वाणिज्यिकी मूल्य नहीं होता, यानी कि आर्थिक मूल्य नहीं होता, उसके लिए हम पैसे नहीं देते, ना ही हम उसको क्या करते हैं, दुकान से पैसों से खरीदते हैं, वो जो चीज़ों को हमको बोलते हैं। लेकिन यदि वे पेटेंट करने के उपरांत मेडिकल फर्म द्वारा बेचे जाते हैं, तब वे आर्थिक रूप से मूल्यवान हो सकते हैं। बच्चों, यहाँ पेटेंट का मतलब एकमात्र अधिकार से है, ठीक है? जैसे कि कोई दवाई है, अगर हमको खरीदना हो, हमारी तबीयत खराब हो जाती है, हमको बुखार हो जाता है, सर्दी खांसी हो जाती है, है ना, तो उसके लिए हमको क्या करना रहता है, दवाई, गोली या सिरप हमको खरीदना रहता है और उसके लिए हम मेडिकल जाते हैं। तो जब हम मेडिकल से खरीदते हैं उस दवाई को, तो उसके लिए क्या लगता है हमको, पैसे की ज़रूरत लगती है, ठीक है? तो जब तक वो हमारे घर में है, घर से हमको पता चल रही है, किसी के द्वारा बोली जा रही है बात, उसमें किसी एक व्यक्ति का एकमात्र अधिकार नहीं होता है, तब तक उसका कोई वाणिज्यिकी मूल्य या आर्थिक मूल्य नहीं होता है। किंतु पेटेंट होने पर, एकमात्र अधिकार होने पर क्या होता है, उसको दुकानों में बेचा जाता है। जैसे कि बच्चों, बबूल के दांत, बबूल के पेड़ से, ठीक है, हम दातून भी बनाते हैं तो दातून करते हैं, है ना, दातून करते हैं तो हम तो पेड़ में जाते हैं, तोड़ते हैं पेड़ से और दातून करने लगते हैं। लेकिन अगर हम बबूल का पेस्ट खरीदने जाएं तो क्या होता है, वह हमको बाजार में पैसे से मिलती है। चीजें दोनों एक ही हैं, ठीक है, लेकिन पेस्ट में क्या हो जाता है, पेटेंट हो जाता है, एक उसमें एकमात्र अधिकार हो जाता है कि वह हमको कंपनी बेच रही है, और पेड़ में एकमात्र अधिकार नहीं होता, इसलिए हम जाकर के क्या कर लेते हैं, आसानी से उसको तोड़ करके उसका उपयोग कर लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब जानते हैं हम संसाधन के प्रकार के बारे में, लेकिन उससे पहले हम और भी कुछ जानते हैं, वो है समय और प्रौद्योगिकी। ठीक है, ये दो ऐसे महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को क्या करते हैं, संसाधन में परिवर्तित करते हैं। यानी कि अगर कोई वस्तु है, अगर उस समय हमको उसकी ज़रूरत नहीं हुई, ठीक है, किसी समय पर किसी वस्तु की ज़रूरत हमको नहीं हुई, तो क्या वो संसाधन कहलाएगी क्या?
नहीं कहलाएगी, है ना? दूसरा है प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी जिसको हम तकनीकी भी बोल सकते हैं, टेक्नोलॉजी बोल, बोला जाता है इंग्लिश में और हिंदी में तकनीकी, है ना? तो किसी भी पदार्थ में अगर हम तकनीकी का उपयोग करें तो वो भी किसमें बदल जाती है? संसाधन में बदल जाती है। जैसे कि जंगल से हम लकड़ी लाते हैं, चूल्हा जलाते हैं, ठीक है? लेकिन उसी लकड़ी को हम क्या करें, अगर तकनीकी का यूज़ करके कुर्सी में बदल दें तो वो कुर्सी क्या हो जाएगी? परिवर्तित होके किसमें बदल जाएगी? संसाधन में परिवर्तित हो जाएगी। तो उसमें हमने क्या किया? तकनीक का यूज़ किया, प्रौद्योगिकी का उपयोग किया। ठीक है बच्चों? दोनों लोगों की, दोनों लोगों की आवश्यकताओं से संबंधित है समय और प्रौद्योगिकी। ये दोनों ऐसे चीज़ हैं जो लोगों की ज़रूरतों से संबंधित हैं। लोग स्वयं ही सबसे महत्वपूर्ण संसाधन हैं। ठीक? लोग भी क्या करते हैं? वो भी अपने आप में ही एक क्या है? महत्वपूर्ण संसाधन है। कैसे है? जैसे कि विचार, ज्ञान, आविष्कार और नए नए खोज करते हैं नई नई रचनाएँ करते हैं और संसाधनों को बनाते हैं। जैसे कि पहले के ज़माने में क्या होते थे? राजा महाराजा लोग रहते थे। तो आप लोगों ने पंखा देखा होगा राजा महाराजाओं के सीरियलों में। पंखा कैसे रहता था? हाथ से उसको झुलाते रहती थी, दासियाँ खड़े रहती थी, है ना? उस टाइम जो पुराने लोग थे, उनके विचार और उनके ज्ञान इतने अच्छे नहीं थे या उनके पास इतनी तकनीकी सुविधाएँ नहीं थी कि वो अभी चलने वाले पंखे बना सकें। जैसे कि अभी चलने वाले पंखों का आविष्कार क्या हुआ? बाद में हुआ। और ये कैसे हुआ? लोगों के विचार से, लोगों के ज्ञान से नई नई खोज किए उन्होंने, रचना की। तो हाथ से हिलाने वाले पंखों, पंखे से अब हम कहाँ पे पहुँच गए हैं? ऊपर जो बिजली से चलने वाला पंखा हमारे घरों में मिलता है। प्रत्येक खोज अथवा आविष्कार से बहुत से अन्य खोज एवं आविष्कार होते हैं। पहले के लोगों ने क्या किया? हाथ से हिलाने वाला पंखा बनाया हवा करने के लिए। फिर उसके बाद उसी में लोग उसके बारे में सोचते गए कि हमको ऐसा कुछ बनाना है कि हमको हवा भी मिले लेकिन उसको हाथ से हिलाने की ज़रूरत भी ना पड़े। तो इस तरीके से सभी चीज़ों का धीरे धीरे आविष्कार होते गया और संसाधनों की रचना होते गई। इसके लिए आग की खोज भी की गई थी, है ना? पहले क्या किया जाता था?
आग से खाना बना, खाना बनाने के लिए आग की खोज की गई। फिर उसके बाद अगर हमको ठंड लगती है तो आग से हम क्या करते हैं, ठंड के दिनों में आग ताप सकते हैं, सेक सकते हैं, है ना। पहियों का भी आविष्कार बहुत पहले जमाने में हुआ। पहियों से क्या बना, पहले हाथ से पकड़ करके ढुलकाने वाली गाड़ी बनी, फिर उसके बाद उसमें और आविष्कार हुआ तो क्या बना, बैलगाड़ी बनी कि उसको हम बैल से भी चला सकते हैं जानवरों का उपयोग करके। और उसके बाद धीरे धीरे वह आविष्कार इतना बढ़ते गया कि पहियों के कारण आज मोटर गाड़ियां, ट्रक, बस ये सभी चलते जा रही हैं और आगे भी नए नए गाड़ियों का आविष्कार होते ही जा रहा है। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ें संसाधनों के प्रकार के बारे में। सामान्यतः संसाधनों को प्राकृतिक, मानव निर्मित और मानव में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार में, तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्राकृतिक, दूसरा हम बोल सकते हैं मानव निर्मित और तीसरा मानव स्वयं ही एक संसाधन है। अब हम जानते हैं प्राकृतिक संसाधन क्या होता है, इसके अंतर्गत क्या-क्या आते हैं। तो ये यहाँ तो शब्द से ही हमको समझ में आ जाता है कि प्राकृतिक संसाधन अर्थात प्रकृति से प्राप्त होने वाला संसाधन। जैसे कि मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया कि हम जंगल से ला करके क्या करते हैं, लकड़ी को काट के घर में चूल्हा जलाते हैं, तो वो क्या हो गया, एक प्राकृतिक संसाधन हो गया हमारे लिए। ठीक है, तो जो संसाधन प्रकृति से प्राप्त होते हैं और संशोधन किए बिना उपयोग में लाए जाते हैं, यानी कि हम उसमें कुछ संशोधन नहीं करते, जिस तरीके से हमको प्रकृति ने प्रदान की है उस चीजों का उपयोग हम उसको उसी तरीके से करते हैं, तो यह प्राकृतिक संसाधन होता है। ठीक है, जैसे कि वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, इसमें हम सांस लेने के लिए कुछ संशोधन करते हैं क्या? नहीं करते, तो यह प्रकृति संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन है। नदियों और झीलों का जल हो गया, मृदा, खनिज, ये सभी भी क्या है, प्राकृतिक संसाधन है। इन संसाधनों में यह ऐसे संसाधन है जो प्रकृति द्वारा हमको निशुल्क प्राप्त हैं, जिसको हम प्रकृति का उपहार भी मान सकते हैं और सीधे ही हम उपयोग में लाते हैं, है ना। पानी भी हम क्या करते हैं, पीते हैं, सांस भी हम लेते हैं। ठीक है, इसके लिए हमको पैसे की जरूरत नहीं पड़ती। कुछ परिस्थितियों में प्राकृतिक संसाधन का सबसे अच्छी तरह उपयोग करने के लिए औजारों और प्रौद्योगिकी की आवश्यकता हो सकती है। कभी-कभी मैंने अभी ये भी बताया था आप लोगों को, है ना, कभी-कभी प्राकृतिक जो संसाधन है उसको और अच्छा बनाने के लिए, अच्छी तरह से उसका उपयोग करने के लिए हम क्या करते हैं, औजार की मदद से या तकनीकी की मदद से अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। जैसे कि लकड़ी से चूल्हा जलाना प्राकृतिक संसाधन हो गया और उसी से अगर हम कुर्सी बना दें तो उसमें औज़ार की भी ज़रूरत होती है और कुछ तकनीकी की भी हमको आवश्यकता होती है। तो हम उसी लकड़ी को अपने बैठने के लिए एक स्थान, एक अच्छी सी कुर्सी बना सकते हैं जिसका उपयोग हम सभी करते हैं। बच्चों, आगे हम जानते हैं विभिन्न समूहों में प्राकृतिक संसाधनों का वर्गीकरण, उनके विकास एवं प्रयोग के स्तर, उद्गम, भंडार एवं वितरण के अनुसार किया जाता है। मतलब यह जो प्राकृतिक संसाधन है, इनको भी वर्गीकृत किया गया है। किस प्रकार से वर्गीकृत किया गया है? उनके विकास के अनुसार, उनके प्रयोग के स्तर के अनुसार, उनका उद्गम कहाँ पे है, उनका भंडार कहाँ पे है और उनका वितरण कहाँ कहाँ किया जा सकता है। विकास और उपयोग के आधार पर संसाधनों को और दो वर्गों में बांटा गया है। वह है वास्तविक संसाधन और है दूसरा संभाव्य संसाधन। वास्तविक संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है। ठीक है बच्चों, ध्यान रखिए, वास्तविक संसाधन में क्या होता है? हमको ये ऐसे संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है। इन संसाधनों का इस समय उपयोग किया जा रहा है, मतलब वर्तमान में हम उन संसाधनों का उपयोग करते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए आपकी पाठ्यपुस्तक में दिया हुआ है, जर्मनी के रूर प्रदेश में कोयले मिलते हैं, तो इसकी मात्रा जर्मन के जो लोग हैं जानते हैं कि ये कितनी मात्रा में वहां उपस्थित है। पश्चिम एशिया में खनिज तेल, इसकी भी मात्रा ज्ञात है वहां के लोगों को। महाराष्ट्र में दक्कन पठार की काली मिट्टी के भरपूर निक्षेप सभी वास्तविक संसाधन हैं। तो ऐसे संसाधन जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है वो क्या होते हैं? वास्तविक संसाधन कहलाते हैं और जिनका उपयोग हम अभी वर्तमान में कर रहे हों। संभाव्य संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जिनकी हमको संपूर्ण मात्रा ज्ञात नहीं होती, सिर्फ हमको ये पता रहता है कि हाँ ये संसाधन उपस्थित हैं, लेकिन उनका उपयोग भी हम अभी नहीं कर रहे होते हैं, किंतु वर्तमान में हम उनका उपयोग क्या कर सक कर, उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, अजैव और जैव। अजैव संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जो निर्जीव होते हैं या निर्जीव वस्तुओं को हम अजैव संसाधन बोल सकते हैं। और जैव संसाधन कौन से, कैसे संसाधन कहलाते हैं?
कैसे? सजीव संसाधन को हम जैव संसाधन बोल सकते हैं। अजैव संसाधन के उदाहरण अगर हम देखें तो मृदा हो गई, चट्टाने हो गई, खनिज हो गए। जैव संसाधन पौधे, जंतु और स्वयं मानव, ये भी एक जैव संसाधन में आएँगे। ठीक है बच्चों, अब देखिए प्राकृतिक संसाधनों को और प्राकृतिक संसाधनों को विस्तृत रूप से नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधनों में भी विभाजित किया जा सकता है। नवीकरणीय ऐसे संसाधन होते हैं जिनका हम बार-बार क्या कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं और जो बार-बार पैदा किए जा सकते हैं, उत्पन्न किए जा सकते हैं। ठीक है, जैसे कि पेड़, अगर हम पेड़ अभी उगाते हैं तो कुछ साल के बाद हम उसको काट करके फिर से नए पेड़ उगा सकते हैं, तो ये नवीकरणीय संसाधन है। अनवीकरणीय संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जो बहुत ही सालों बाद बनते हैं, जैसे कि कोयला, है ना। कोयला क्या होता है, अगर हम अभी जमीन से सभी कोयले को निकाल लेंगे तो क्या होगा, आगे की पीढ़ी के लिए हमारे पास कोयला नहीं बचेगा, क्योंकि इस कोयले को बनने में बहुत करोड़ों अरबों साल लग जाते हैं, तो इसलिए यह अनवीकरणीय संसाधन होते हैं। इसके अलावा बच्चों, वितरण के आधार पर संसाधन सर्वव्यापक और स्थानीय स्थानिक भी हो सकते हैं। सर्वव्यापक यानी कि जो सभी जगह उपस्थित हो, जैसे वायु है, हवा है, पानी है, है ना, ये सर्वव्यापक हैं, सभी जगह होते हैं। स्थानिक संसाधन ऐसे होते हैं जो सिर्फ उसी स्थान पे मिलते हैं, जैसे तांबा हो गया, लौह अयस्क हो गया, ठीक। और पानी भी हम बोल सकते हैं स्थानिक संसाधन है, वो सर्वव्यापक में नहीं आएगा क्योंकि रेगिस्तान में पानी होता है लेकिन बहुत कम मात्रा में ही होता है, ठीक। इसके अतिरिक्त बच्चों, प्राकृतिक संसाधनों का वितरण भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारकों पर निर्भर करता है, क्योंकि हम अपने देश में या पूरे विश्व में देखें तो कहीं पे पहाड़ होते हैं, कहीं पे मैदान होते हैं, कहीं पे रेगिस्तान होते हैं, है ना। तो हर जगह क्या होते हैं, अलग-अलग अलग-अलग भाग हैं। तो इस पे भी क्या होते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का वितरण इन पर भी निर्भर करता है। पृथ्वी पर इन कारकों में विभिन्नता होने के कारण संसाधनों का वितरण असमान है। अब जो पृथ्वी के भाग में जहाँ पहाड़ हैं, है ना, या जहाँ रेगिस्तान है, तो रेगिस्तान में पानी कम होता है और बाकी जगहों में क्या होता है, पानी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो संसाधन क्या होते हैं, पृथ्वी पर इन सभी कारकों के कारण ही अलग-अलग रूप से वितरण इनका किया गया है या असमान रूप से वितरण किया गया है।
बच्चों, अब हम जानते हैं मानव निर्मित संसाधन को। मानव निर्मित संसाधन ऐसे संसाधन होते हैं जो मानव के द्वारा निर्मित किया, किए जाते हैं। जैसे कि लोहा, है ना? कच्चा लोहा हमको धरती से मिलता है, उसमें हम संशोधन करके लौह अयस्क बनाते हैं और उस लौह अयस्क का उपयोग हम करते हैं पुल बनाने में, सड़क बनाने में, मशीन बनाने में, वाहन बनाने में। तो यह संसाधन क्या हो जाता है? मानव निर्मित संसाधन हो जाता है, जिसमें हम क्या करते हैं? प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए प्रौद्योगिकी भी क्या हो जाती है? मानव निर्मित संसाधन हो जाती है, क्योंकि उसका निर्माण किसने किया है? मानव ने ही किया है। बच्चों, अब आगे जानते हैं हम मानव संसाधन के बारे में। मानव भी एक संसाधन है। किस तरीके से मानव एक संसाधन है? लोग और अधिक संसाधन बनाने के लिए प्रकृति का सबसे अच्छा उपयोग तभी कर सकते हैं जब उनके पास ऐसा करने का ज्ञान, कौशल तथा प्रौद्योगिकी उपलब्ध हो, है ना? मानव संसाधन, मानव एक संसाधन तब कहलाता है जब वो और संसाधनों का या प्राकृतिक संसाधनों का अपने ज्ञान से ज्ञान से, अपने कौशल से या तकनीकी का, प्रौद्योगिकी का उपयोग करके उसको और एक नया संसाधन बना देता है। जैसे कि मैंने आपको पहले उदाहरण दिया था, लकड़ी से कुर्सी बनाना, है ना? तो ये क्या, कैसे संभव हुआ? मानव के ज्ञान से हुआ, मानव के कौशल से हुआ और मानव ने इसमें किसका उपयोग किया था? तकनीकी का भी उपयोग किया था। जैसे कि अभी आजकल के ज़माने में हम उदाहरण अपनी ऑनलाइन क्लास का ही ले लेते हैं। पहले क्या ये संभव हो पाता था क्या कि मैं आपको ऑनलाइन पढ़ाऊं और आप ऑनलाइन पढ़ सकें, आप मुझे देख पाएँ या मैं आपकी आवाज़ सुन पाऊँ या आप मेरी आवाज़ सुन पाएँ? नहीं। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, मानव ने सोच विचार किया, अपने ज्ञान को उन्नत किया, अपने कौशल का इसमें उपयोग किया, साथ में इसमें तकनीकी का भी उसने उपयोग किया और क्या किया, नए नए संसाधनों का विकास किया। शिक्षा और स्वास्थ्य लोगों को बहुमूल्य संसाधन बनाने में मदद करते हैं, क्योंकि अगर शिक्षा नहीं होगी और स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा तो क्या इंसान अच्छे से सोच पाएँगे, है ना? जानकारी नहीं होगी तो क्या हम प्राकृतिक संसाधन या किसी भी संसाधन को और विशिष्ट संसाधन बना पाएँगे? नहीं बना पाएँगे। इसलिए यह बहुमूल्य संसाधन बनाने में हमको क्या-क्या चीजें मदद करती? शिक्षा और स्वास्थ्य। अधिक संसाधनों के निर्माण में समर्थ होने के लिए लोगों के कौशल में सुधार करना मानव संसाधन विकास कहलाता है। मानव संसाधन विकास क्या होता है? जो संसाधन है उनसे और अधिक संसाधनों का हम क्या करें, निर्माण करें, है ना? और उसमें क्या हो, मानव समर्थ हो। तो यह मानव संसाधन विकास कहलाता है। बच्चों, आगे हम जानते हैं संसाधन का संरक्षण, क्योंकि संसाधन का संरक्षण भी क्या है, बहुत ज़रूरी है। संसाधनों का सतर्कता पूर्वक हमको क्या करना चाहिए, उपयोग करना चाहिए। मान लीजिए अगर जितने भी संसाधन हमें मिले हैं, अगर हम उसको अभी उपयोग करके ख़त्म कर दें, है ना, उनको नवीकरण उनका ना हो या नवीकृत वो ना हो पाए, तो क्या आगे की पीढ़ी उन संसाधनों का विकास कर पाएगी क्या, या इस्तेमाल कर पाएगी? जब होंगे ही नहीं तो ना तो वो इस्तेमाल कर पाएँगी, और जब इस्तेमाल ही नहीं कर पाएँगी तो वो उनका विकास भी नहीं कर पाएँगी। तो संसाधनों को सतर्कतापूर्वक क्या करना, उपयोग करना और उनको नवीकरण के लिए समय देना, यह कहलाता है संसाधन संरक्षण। नवीकरण मतलब उनका बार-बार क्या होना, उत्पन्न होना। ठीक, संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणीय विकास कहलाता है। सतत पोषणीय विकास किसको बोलते हैं? संसाधनों को हम आवश्यकता अनुसार उपयोग करें और एक मात्रा में ही उपयोग करें, ताकि क्या हो, संसाधन का संरक्षण हो और संतुलन बना रहे, मतलब वह संसाधन कभी ना खत्म हो और धीरे-धीरे हमको आगे तक काम दे, हमारी आगे आने वाली पीढ़ियों को भी काम दे, वो भी उनका इस्तेमाल कर पाएं। यह कहलाता है सतत पोषणीय विकास। संसाधनों के संरक्षण के अनेक तरीके हैं। बहुत से संसाधनों के संरक्षण के यानी कि संसाधन को बचाने के बहुत से तरीके हैं। जैसे कि मैं आपको उदाहरण स्वरूप बताती हूँ, बिजली। हम अभी बिजली का उपयोग करते हैं, है ना? तो क्या कर सकते हैं इसको बचाने के लिए? पानी हमारा व्यर्थ ना जाए, बिजली हमारा व्यर्थ ना हो, इसके लिए हम बिजली जितना उपयोग करें बस उतने ही समय के लिए हम चालू रखें और फिर क्या कर दें, उस जब उसका इस्तेमाल ना हो तो उसको बंद कर दें। आगे बच्चों, हमारी पृथ्वी और इस पर निवास करने वाले लोगों का भविष्य पेड़ पौधे और परितंत्र की सुरक्षा और संरक्षण से जुड़ा हुआ है। इसलिए हमको क्या करना चाहिए, यह सुनिश्चित करना चाहिए और यह सुनिश्चित करना हमारा कर्तव्य भी होगा। सभी नवीकरणीय संसाधनों के उपयोग सतत पोषणीय है, यानी कि हम क्या करें, जो नवीकरणीय संसाधन है मतलब जो जल्दी ही क्या हो जाते हैं, बन जाते हैं, तो इनका उपयोग हम ऐसा करें कि जितनी हमको आवश्यकता है, व्यर्थ में हम इनको बेकार ना जाने दें।
पृथ्वी पर जीवन की विविधता संरक्षित की जाए। पृथ्वी में बहुत से विविधता है है ना? बहुत से प्रकार के क्या होते हैं? जीव जंतु होते हैं, धातुएँ होती हैं और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो सभी अलग अलग प्रकार की हैं। तो सभी ही सभी ही क्या हो? संरक्षित हो। ऐसा ना हो कि एक चीज़ संरक्षित हम कर रहे हैं और बाकी चीज़ों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। प्राकृतिक पर्यावरणीय तंत्र की हानि को कम से कम किया जाए। मतलब जो प्रकृति में पर्यावरणीय तंत्र है जिसको हम हानि पहुंचाते हैं अपने पर्यावरण को, उसको भी हमको कम करना चाहिए। तो बच्चों, आपको आया संसाधन क्या होता है यह समझ में? संसाधन के कितने प्रकार होते हैं? ठीक, अब हम जानते हैं, अब हम करते हैं इससे संबंधित कुछ अभ्यास के प्रश्न। ठीक है, चलिए तो आप अपना माइक क्या कर लीजिएगा, अनम्यूट कर लीजिएगा। ठीक है, जब आपको उत्तर देना हो तब। निम्नलिखित में से कौन संसाधन को निर्धारित नहीं करता?
मात्रा।
उपयोगिता, मूल्य, मात्रा।
मात्रा।
बहुत अच्छी किस
मात्रा।
मात्रा।
हाँ है ना? संसाधन को निर्धारित कौन नहीं करता? मात्रा। फिर निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित संसाधन है इनमें से? बताइए बच्चों।
कैंसर उपचार की औषधियाँ।
कैंसर उपचार की औषधि।
हाँ है ना?
कैंसर उपचार
झरने का जल कौन सा संसाधन हो जाएगा? झरने का जल कौन सा संसाधन है?
प्राकृतिक संसाधन।
प्राकृतिक संसाधन।
बहुत अच्छे। और उष्णकटिबंधीय वन कौन से संसाधन है? किस संसाधन के अंतर्गत आएँगे? उष्णकटिबंधीय वन, ये भी प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत आएँगे, ठीक है?
प्राकृतिक।
और कैंसर उपचार की औषधियां कौन बनाता है? हाँ, मानव निर्मित होती है, क्योंकि यह मानव के द्वारा बनाई गई होती है। बच्चों, अगला है, कथन पूरा कीजिए। जैव संसाधन खाली स्थान होते हैं। क्या होते हैं जैव संसाधन? जीव जंतुओं से व्युत्पन्न होते हैं, मनु, मनुष्यों द्वारा निर्मित किए जाते हैं जैव संसाधन, या फिर निर्जीव वस्तुओं से व्युत्पन्न होते हैं।
जीव जंतुओं से।
जीव जंतुओं से।
हम्म, बहुत अच्छे, शाबाश।
मनुष्यों द्वारा निर्मित।
जैव संसाधन क्या होते हैं? जीव जंतुओं से उत्पन्न होते हैं। मतलब जितनी जीवित चीजें हैं वो किसके अंतर्गत आती हैं? जैव संसाधन के अंतर्गत आती हैं।
बच्चों, इस पाठ से संबंधित आपको कोई प्रश्न पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, या आपको कोई डाउट है कहीं पे कुछ समझ ना आया हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। ठीक है? अब चलिए लिखिए गृह कार्य के प्रश्न। प्रश्न एक, वास्तविक और संभाव्य संसाधन में अंतर बताओ। मैंने सबसे पहले आपको प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत वास्तविक और संभाव्य संसाधन ही बताया था, तो इनके बीच में क्या अंतर है ये आपको बताना है। और आप गृह कार्य करके मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने गृह कार्य को। ठीक है,
बताइए कि किस प्रकार
हो गया प्रश्न एक लिख लिए सभी बच्चों ने।
मैम।
Yes madam.
अब लिखिए प्रश्न दो। बोलूं मैं प्रश्न दो?
वास्तविक और
कुछ नवीकरणीय संसाधनों के बारे में सोचिए और बताइए कि किस प्रकार संसाधनों का अधिक उपयोग उनके भंडार को प्रभावित करता है।
संभावित।
मतलब बच्चों, इस प्रश्न का मतलब मैं आपको समझा रही हूँ, ध्यान से समझिए। कुछ नवीकरणीय संसाधनों के बारे में आपको सोचना है कि ऐसे कौन-कौन से संसाधन हैं जो नवीकरणीय हैं। नवीकरणीय मतलब जो बहुत जल्दी ही बनाए जा सकते हैं, जिनका हम रिसाइकलिंग बोलते हैं ना, रिसाइकल जिसको हम कर सकते हैं। तो ऐसे कौन से संसाधन हैं नवीकरणीय संसाधन, उनके बारे में पहले आप सोचिएगा। फिर उसके बाद ये बताइएगा कि किस प्रकार संसाधन का अधिक उपयोग, अगर हम इनका बहुत अधिक उपयोग करें तो ये उनके भंडार को प्रभावित करता है। जैसे कि मैं आपको उदाहरण बता देती हूँ, एक पेट्रोल, पेट्रोल हम अभी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर बहुत से, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा इसको हम उपयोग में लाएं, पेट्रोल बनने में भी थोड़ा समय लगता है, है ना। यह भी हमको कहाँ से प्राप्त होता है? धरती के अंदर से प्राप्त होता है। तो अगर इनका उपयोग हम बहुत अधिक मात्रा में करें, इनको व्यर्थ ही हम बना बहाएं, तो क्या ये इसको, इसके भंडार को प्रभावित करेगा? भंडार मतलब जहाँ से हम पेट्रोल को निकालते हैं वहाँ इसका भंडार होता है, वहाँ वो बहुत सी मात्रा में हमको मिलता है। ठीक है, तो इस प्रकार के और भी नवीकरणीय संसाधनों के बारे में आप सोचिएगा और बताइएगा कि अगर हम उनका बहुत अधिक से अधिक उपयोग करें तो वो किस तरह से उनके भंडार को प्रभावित करेगा।
मैम।
हाँ बोलो बेटा।
इस पाठ का प्रश्न उत्तर करना है।
प्रश्न उत्तर नहीं, जो गृह कार्य के प्रश्न है आप वो करिएगा। और प्रश्न उत्तर अगर आप करना चाहते हैं तो वो भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने आपको तो सारी चीजें बता दी हैं। ठीक है, अगर आप प्रश्न उत्तर करके भेजना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन गृह कार्य जरूर करिएगा।
जी मैम। जी मैम।
ठीक है। अच्छा बच्चों, चलिए अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और खूब मन लगा करके पढ़ाई करिए। ठीक है। जी सर। कौन सा वाला सर?
Bye ma'am.
जी हाँ, बाय बेटा। हाँ हाँ जी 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 सर। हम्म। अच्छा हाँ हाँ, सब यूज़ हो, ठीक ठीक, वो बाकी यूज़ कर लूँगी सर, ठीक है। हम्म हम्म लेकिन हाँ हाँ।